हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है, इन क्वेश्चनों को यहाँ पे हल करेंगे। यहाँ पे हम खंड अ के इम्पोर्टेंट जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न हैं, इन प्रश्नों को हल करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे आपका पहला नंबर का जो सवाल है कि समीकरण यक्स स्क्वायर माइनस एक बटा के एक सौ इक्कीस बराबर जीरो का हल आपको बताना है कि इसका हल क्या होगा। तो देखिए, इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। यहाँ पे दिया है एक्स स्क्वायर माइनस एक सौ इक्कीस बराबर जीरो है, तो यहाँ पे यक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, तो ये पक्षांतर करेंगे तो एक सौ इक्कीस हो जाएगा। ठीक है, इस यहाँ से वर्ग हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का वर्गमूल ले लीजिएगा। तो यहाँ यक्स बराबर क्या हो जाएगा, एक का वर्गमूल निकालेंगे एक, और एक सौ इक्कीस का वर्गमूल होता है ग्यारह। वर्गमूल हमेशा प्लस माइनस में आता है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, प्लस माइनस एक बटा के ग्यारह होगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर, दूसरा नंबर का सवाल देखिए कि रैखिक समीकरण युग्म A one x plus B one y plus C one equal to zero तथा A two x plus B two y plus C two equal to zero एक रेलवे ट्रैक को निरूपित कर, करेगा। तो यहाँ से कंडीशन बताना है कि क्या होगा। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे रेलवे ट्रैक की बात का है, तो रेलवे ट्रैक का मतलब होता है कि रेलवे की जो पटरियाँ होती हैं हमेशा सदैव समांतर होती है। यहाँ पे आपको कंडीशन बताना है कि समांतर होने का जो कंडीशन होता है कौन सा होता है। यहाँ पे दिया है कि A one upon B B one बराबर, ये तो कंडीशन इसी तरह नहीं होगा कि इसलिए कि आपका ए वन बटा के ए टू चलता है। यहाँ पे देखिए ए वन बटा के ए टू बराबर बी वन बटा के बी टू बराबर सी वन बटा के सी टू, तो ये प्रतिच्छेद होने का कंडीशन है। सिर्फ एक ही ऑप्शन बच रहा है बी वाला, तो यही वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि ए वन बटा के ए टू बराबर बी वन बटा के B two is not C one बटा के सी टू जो रहेगा, यही रेलवे ट्रैक को निरूपित करता है, यानी समांतर रेखा को निरूपित करेगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए आप तीसरा नंबर का, यदि पी एक्स बराबर यक्स क्यू माइनस तीन एक्स प्लस यक्स स्क्वायर हो तो पी का मान दिया है कि माइनस एक का मान क्या होगा। यानी कहने का मतलब यहाँ पे है कि पी एक्स यानी यक्स की जगह पे माइनस एक रखेंगे तो इसका मान क्या होगा। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, सिंपल तरीका से आपको क्या करना है, सवाल में बस क्या कीजिएगा कि जहाँ पे यह सवाल दिया है कि पी एक्स बराबर दिया है सवाल आपका कि यक्स क्यू माइनस तीन एक्स प्लस यक्स स्क्वायर, यहाँ पे सवाल में जहाँ पे आपका है ये, तो यक्स के मान कितना रखना है, माइनस एक रखना है। तो देखिए माइनस एक का क्यू कर लीजिए, माइनस तीन गुणे माइनस एक और प्लस माइनस एक का स्क्वायर कर लीजिए। ठीक है, यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए। यहाँ पे देखिए माइनस एक का क्यू करेंगे तो माइनस एक हो जाएगा, यहाँ तीन के तीन माइनस का प्लस में देखिए यहाँ गुणा करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, प्लस माइनस एक का स्क्वायर हमेशा प्लस में होता है तो एक हो जाएगा। देखिए एक से एक कट जाएगा और यहाँ पे कितना होगा आपका तीन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
चौथा नंबर देखिए, निम्नलिखित में से अपरिमेय संख्या बताना है। देखिए अपरिमेय संख्या वह संख्या होती है जिसे हम पी अपान क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए दो है तो एक परिमेय संख्या के अंतर्गत आएगा, करड़ी तीन जो है तो ये भी अपरिमेय संख्या के अंतर्गत ही आएगा। करड़ी पच्चीस का मान भी जैसे वर्गमूल पाँच पच्चीस का निकल जाएगा पाँच, तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, परिमेय संख्या के अंतर्गत आएगा। लेकिन यहाँ पे सवाल में आपको अपरिमेय संख्या पूछा है तो पाँच माइनस कड़ी सात क्या होगा, अपरिमेय संख्या के अंतर्गत आएगा। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, यदि लसा अट्ठारह का सत्ताईस का मान दिया है चौ चौवन, तब मसा अट्ठारह का मान सत्ताईस का मान मसा ज्ञात करना है। यहाँ पे सिंपल सा सवाल है कि यहाँ पे देखिए आपका दो संख्याओं का आपका दिया है यहाँ पे है कि यहाँ पे लसा दे दिया है चौवन है, तो यहाँ पे मसा ज्ञात करना है। तो आपको ये फार्मूला बताएं कि इस पर जरूर हंड्रेड परसेंटेज सवाल आएगा कि पहली संख्या जो होता है, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या संख्या बराबर मसा गुणे लसा होता है, ठीक है। ये फार्मूला होता है, ये कई बार आपको सवाल करा चुके हैं। देखिए पहली संख्या मतलब ये पहली संख्या होती है, दूसरी संख्या यानी अट्ठारह गुणे कितना कर लेंगे, सत्ताईस कर लेंगे और बराबर यहाँ पे मसा ज्ञात करना है तो मसा इसी तरह रहने दीजिए और लसा का मान यहाँ पे कितना दिया है चौवन, तो यहाँ पे चौवन कर लीजिए और इसी को पक्षांतर कर लीजिएगा। देखिए अट्ठारह गुणे सत्ताईस, चौवन पक्षांतर करेंगे तो बटा में चौवन हो जाएगा और बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका मसा हो जाएगा। अब इस चौवन को कटाई तो देखिए सत्ताईस के सत्ताईस, सत्ताईस दुना के चौवन हो जाएगा, दो बार में कट जाएगा। अब दो से अट्ठारह नौ बार में, यानी कि मसा कितना आया आपका इसका, तो मसा हो गया आपका नौ। तो इस सवाल को इस प्रकार से आप लगाइएगा तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए आपका छठा नंबर का सवाल है, निम्नलिखित आंकड़ों का आपको माध्य ज्ञात करना है। देखिए माध्य कैसे ज्ञात करेंगे, तो आपको पहले यक्स और वाई दिया है, यक्स और यफ दिया है, तो यहाँ पे यक्स लिखिए, यहाँ पे यफ और इसको लिख लीजिए, ठीक है। जैसे बता रहे इस तरह तैयारी कर लीजिएगा इसका। दो चार छः दस और बारह दिया, यहाँ पे क्या दिया है तीन दो तीन दिया है, यानी कि यहाँ पे यफ का मान लिख रहे हैं तीन दो तीन, एक और दो है तो एक और दो लिख लेंगे। यहाँ पे अगला स्टेप, यहाँ पे माध्य ज्ञात करना रहता है तो यफ गुणे यक्स ज्ञात करना पड़ेगा, यफ गुणे यक्स चलिए कर लेते हैं। देखिए दो तीन छः, चार दूना के आठ, छः त्रि अट्ठारह, ये दस का एक में करेंगे दस हो जाएगा, बारह दूना के चौबीस। अब सबको जोड़ लीजिए, तो पहले सिग्मा एफ ज्ञात करते हैं। सिग्मा एफ का मतलब बारंबारताओं का योग, जोड़ लीजिए। देखिए तीन दो पाँच, पाँच तीन नौ, नौ एक दस, दो बारह हो जाएगा, ये हुआ आपका बारह। इन सबको जोड़ लीजिए तो देखिए, तो देखिए यहाँ पे आठ छः चौदह, चौदह और आठ बाईस, बाईस और यहाँ पे आप क्या कर लीजिए चार, तो बाईस और चार कितना हो जाएगा आपका, यहाँ पे देख लीजिए, थोड़ा सा इसको देख लीजिए तो कितना हो जाएगा, ग्यारह होगा ना, इसको जोड़िएगा सही से ग्यारह होगा। इसको जोड़ लीजिए तो आठ छः चौदह और आठ बाईस और चार छब्बीस हासिल दो दो एक तीन एक चार दो छः छठ हो जाएगा। यानी सिग्मा एफ एक्स का मान हुआ ये। तो अब देखिए माध्य ज्ञात करना है तो सिग्मा एफ एक्स बटा के सिग्मा एफ निकाला जाता है। सिग्मा एफ एक्स का मान छाछठ दिया है बटा के ग्यारह, ग्यारह से कटेगा छः बार में, तो इसका माध्य कितना हुआ छः, ठीक है। तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, यदि किसी घटना के घटने की प्रायिकता चार बटा नौ दिया है तो घटना के न घटने की प्रायिकता जब पूछता है सवाल में तो सिंपल तरीका से आपको क्या करना रहता है, जब घटना न घटने की प्रायिकता कहता है तो जो मान यहाँ पे दिया रहेगा प्रायिकता में ना, उसको क्या कीजिएगा, एक में से घटा लीजिएगा, यानी चार बटा के नौ कर लीजिएगा। बस यही करना है इस सवाल में, और कुछ करना नहीं है। देखिए नौ एक नौ माइनस चार बटा के नौ कर लीजिए, घटाने के बाद कितना कितना हो जाए, पाँच बटा के नौ हो जाएगा। यही आपका आंसर हो जाएगा। तो इसका सही जब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए इस सवाल को एक बार और समझ लीजिए, यदि किसी घटना के घटने की प्रायिकता यदि आपको दिया होगा और उसे घटना ना घटने की प्रायिकता पूछेगा आपका ना, तो एक में से जो यहाँ पे मान दिया रहेगा एक में से बस घटा देंगे तो वही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को आप जरूर ध्यान दीजिएगा। आठवां नंबर के निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक आपको बताना है। देखिए बहुलक का मतलब होता है कि जो एक श्रेणी दे दिया रहेगा यहाँ पे, उसमें कौन सी संख्या सबसे अधिक बार प्रयोग हुआ रहता है वही उसका बहुलक होता है। यहाँ पे देखिए 25, 22, 22, 23, 23, 22, 25, 27 में देखेंगे तो 22 की संख्या बार बार रिपीट हो रहा है और सबसे अधिक बार 22 प्रयोग किया गया है, तो इसमें इसका बहुलक क्या हो जाएगा, 22 होगा, ठीक है। यहाँ पे इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन आप सही कर लीजिएगा, ठीक है। अब आपके सामने अगला नंबर का सवाल देखिए 9 नंबर का है, इसको भी तैयार कर लीजिएगा आप। देखिए अगला नंबर का जो सवाल है 9 नंबर का, आप आसानी से कैसे लगाएंगे, बहुत सिंपल सा सवाल होता है ये। यहाँ पे बस देखिए कि sec square theta minus one upon cosec square theta minus one, ठीक है, ये है। अब यहाँ पे क्या करेंगे आप कि सेक स्क्वायर थीटा माइनस, ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज़ बस पता होना चाहिए कि cosec square theta minus one का मान होता कितना है, बस इतना चीज़ पता है तो सवाल आप आसानी से लगा लेंगे। यहाँ cosec square theta minus one के जगह पे हम काट स्क्वायर लिख सकते हैं, इसलिए कि यह फार्मूला होता है cosec square theta minus one बराबर काट स्क्वायर थीटा होता है ना। तो इस पूरे की जगह पे हम क्या लिख लेंगे, काट स्क्वायर थीटा लिख लेंगे। अब यहाँ पे देखिए कि sec square theta minus one है, वन अपन काट स्क्वायर, यानी वन अपन काट को क्या लिखा जाता है, टेन, तो टेन लिखेंगे, स्क्वायर तो स्क्वायर। अब यहाँ पे यह भी एक फार्मूला है कि sec square theta minus tan square theta, इसको क्या लिख सकते हैं, डायरेक्ट एक लिख सकते हैं और यही आपका आंसर होगा। इसलिए कि ये फार्मूला पूरा होता है कि sec square theta minus tan square theta की जगह पर आप एक लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक आपका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो 10 नंबर का है। देखिए फ्रेंड्स जितने भी क्वेश्चन करा रहे हैं इन सवालों को आप जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है।
देखिए, एक मीनार की ऊंचाई 50 मीटर तथा सूर्य का उन्नयन कोण 45 अंश है, तब मीनार की छाया की लंबाई ज्ञात कीजिए। इस सवाल को आप बिना लगाए भी आप आसानी से बता सकते हैं। बहुत सिंपल सा एक ट्रिक होता है। इस ट्रिक को यदि आप समझ गए तो आप आसानी से लगा लेंगे। देखिए, आपको ट्रिक बता देते हैं कि एक मीनार की जब ऊंचाई दिया रहे और वहाँ पे आपको कोण दिया रहे 45 अंश और छाया की लंबाई जब भी पूछेगा तो उस समय जितनी मीनार की ऊंचाई होगा उतने ही छाया की लंबाई दोनों बराबर होता है। तो इसका सही जवाब बिना लगाए सी वाला ऑप्शन आप करेक्ट कर सकते हैं। लेकिन देखिए, इसको आप लोग को लगा के बता देते हैं। जब भी आपको ऐसा सवाल पूछेगा तो एक समकोण त्रिभुज बना लीजिएगा और ये मीनार है जो खड़ा रहेगा, इसको मीनार ये पचास है तो पचास कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ उन्नयन को पैंतालीस अंश दे रहा है तो यहाँ पे पैंतालीस अंश कर लीजिएगा। और छाया तो इस पर क्या होगा, इसकी छाया जो बनेगा ये बनेगा, तो इसको मान लीजिए कि यक्स है। देखिए, जब लंब और आधार पता रहता है तो टेन लगाइएगा, टेन थीटा, और थीटा की जगह पैंतालीस हो तो पैंतालीस अंश कर लीजिएगा। लंब बटा के क्या होता है, आधार होता है, तो ये लंब हो गया, लंब का मान पचास, आधार का मान यक्स है। टेन पैंतालीस अंश का मान एक होता है, ये इस तरह उतारेंगे, यक्स का एक में गुणा करेंगे, यक्स बराबर पचास, ठीक है। तो आपको ये सवाल लगाने की भी ज़रूरत नहीं था, बस ये जो सिंपल सा ट्रिक होता है आप जान रहे जान गए होंगे तो आप आसानी से जब भी ऊंचाई दे और कोण के पास ध्यान दीजिएगा, यदि पैंतालीस अंश देगा तभी ये दोनों आपस में मीनार की छाया छाया और मीनार की ऊंचाई आपस में बराबर होता है। यहाँ कोण पैंतालीस अंश लिखा होना चाहिए तभी ये लगाएंगे, ठीक है। पैंतालीस का स्थान पर कोई दूसरा कोण देगा तो आप इस फार्मूला पे लगा लीजिएगा। आपके सामने देखिए ग्यारह नंबर का सवाल है, ये भी बहुत ज़्यादा सिंपल सवाल होता है कि ए बराबर पैंतालीस अंश है तो one plus tan square A upon one plus cos square A का मान पूछ रहा है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। सवाल आपका है कि one plus tan square A है upon one plus cos square A है। आपको कुछ करना नहीं, बस यहाँ पे क्या करना है कि जहाँ पे ए लिखा है वहाँ पैंतालीस अंश रख लीजिए। यहाँ हो जाएगा टेन स्क्वायर, ए की जगह पैंतालीस अंश रखेंगे तो पैंतालीस अंश अपान वन प्लस टेन, टेन नहीं कास है ना, देखिए यहाँ पे कास है तो कास लिखेंगे, यहाँ पे कास कर लीजिए, कास स्क्वायर पैंतालीस अंश कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए वन प्लस टेन पैंतालीस का टेन पैंतालीस अंश का मान एक होता है तो एक का स्क्वायर हो जाएगा, वन प्लस कास पैंतालीस अंश का मान एक बटा करड़ी दो होता है तो स्क्वायर कर लीजिए बराबर। देखिए एक प्लस एक का स्क्वायर एक होता है, वन प्लस इसका स्क्वायर करेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, एक का स्क्वायर एक, कड़ी दो का स्क्वायर करेंगे दो हो जाएगा। अब इसी को हल करना है, देखिए एक एक कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। देखिए दो एक एक दो प्लस एक बटा के दो, यहाँ दो बटा के दो एक तीन, तीन बटा के दो हो जाएगा। ये देखिए जब बटा के बटा रहता है तो भिन्न पलट जाता है, तो दो गुणे कितना हो जाएगा, ये दो ऊपर चला जाएगा बटा के तीन, दो दूना के चार बटा के तीन, तो आंसर कितना हो जाएगा इसका, चार बटा के तीन होगा। तो इस सवाल को ऐसे लगाइएगा, तो चार बटा के तीन देखिए तो यहाँ पे ऑप्शन डी वाला इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा।
अगला सवाल देख लीजिए बारह नंबर का कि केंद्रीय प्रवृत्तियों की तीनों मापों के बीच संबंध होता है। तो इस सवाल भी और फार्मूला कई बार बताएँ। बहुलक बराबर तीन गुणे माध्य में दो गुणे माध्य होता है, सीधे इसी फार्मूला को याद रखिएगा। यही ऑप्शन भी सही है कि बहुलक और माध्यिका और माध्य में जो संबंध होता है बहुलक बराबर तीन गुणे माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य, इस फार्मूले का जरूर याद रखिएगा, ठीक है। ये सही जवाब इसका हो जाएगा। तेरह नंबर देखिए कि एक शंकु की ऊंचाई बारह मीटर, तिर्यक ऊंचाई तेरह मीटर है, तब शंकु की त्रिज्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, तो आप सवालों के लिए बहुत ज़्यादा सिंपल सवाल होता है, बस आपको तरीका पता होना चाहिए। तरीका क्या होता है कि देखिए आपका तिर्यक ऊंचाई दिया है ना, तिर्यक, देखिए एक चीज़ बता देते हैं आपको, ठीक है, बहुत सिंपल सा होता है। जब भी बारह दे और तेरह दे, ठीक है, बारह दे और सवाल में तेरह दे और यहाँ पे आपसे कुछ भी पूछे, त्रिज्या पूछ ले या क्या पूछ ले ऊंचाई, तो बारह तेरह और पाँच में संबंध होता है। बारह देखिए पाँच बारह और तेरह में हमेशा पाइथागोरस प्रमेय का यह ट्रिक नियम है, तो ये संबंध होता है। यदि बारह तेरह देगा तो आपका पाँच आंसर सही होगा, पाँच बारह देगा तो हमेशा तेरह वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन चलिए इसको लगा के बता देते हैं, ये तो ट्रिक था आपका, अब लगा के बता देते हैं। देखिए शंकु दिया है तो शंकु की तिर्यक ऊंचाई क्या होता है, शंकु की तिर्यक ऊंचाई, तिर्यक ऊंचाई, ठीक है। देखिए तिर्यक ऊंचाई को यल से दिखाते हैं, यल बराबर होता है अंडर रूट में H square plus R square होती है, ये फार्मूला होता है। यहाँ यल का मान दिया है तेरह, तो तेरह कर लेंगे, अंडर रूट में एच का मान कितना है बारह है ना, बारह कर लेंगे, प्लस आर का मान ज्ञात करना है, यानी त्रिज्या आपको ज्ञात करना है। देखिए दोनों पक्षों का वर्ग कर लीजिएगा, तो देखिए यहाँ पे जब दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे, इसलिए कि आप क्यों वर्ग कर रहे हैं, ये करड़ी हटाने के लिए, तो वर्ग कर लीजिएगा। तेरह का स्क्वायर चेक करेंगे तो एक सौ उनहत्तर होगा, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस होगा और आर स्क्वायर हो जाएगा, और ये करड़ी स्क्वायर की वजह से हट जाता है। वन सिक्स नाइन एक सौ चौवालीस को पचानवे माइनस एक सौ चौवालीस इधर आके हो जाएगा, यहाँ पे आर स्क्वायर रहेगा। अब घटाइए तो यहाँ पे पच्चीस बचेगा आपका, यहाँ पे आर स्क्वायर बचेगा। अब वर्ग हटाने के लिए, स्क्वायर हटाने के लिए दोनों पक्षों को वर्गमूल लेंगे तो यहाँ पाँच हो जाएगा, यहाँ पे आर हो जाएगा, तो आर का मान यानी त्रिज्या का मान कितना हुआ पाँच, इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो आप बिना लगाए भी इस सवाल को लगा सकते थे, जो तरीका बताया वो तरीका बस आपको आना चाहिए, ठीक है। अब देखिए आपके सामने चौदह नंबर का सवाल है, कैसे लगाएंगे कि रैखिक समीकरण युग्म दो एक्स प्लस तीन वाई प्लस पाँच बराबर जीरो और चार एक्स प्लस छः वाई प्लस दस बराबर जीरो के हल होंगे। इस प्रकार के सवाल आप कैसे लगाएंगे, बहुत सिंपल सा सवाल होता है। इसमें पहले अनुपात ज्ञात कीजिए। जब दो रैखिक समीकरण इस तरह देता है तो देखिए ये एक्स यहाँ पे ए वन का मान होता है, ये बी वन का होता है, ये सी वन का होता है, ये बी टू यहाँ पे ए टू होता है, ये बी टू होता है, ये सी टू का मान होता है। इसमें ए वन बटा के ए टू और ए टू बटा के बी टू जो होता है, इसमें अनुपात ज्ञात करेंगे, यानी कि कहने का मतलब कि ए वन बटा के ए टू बराबर बी वन बटा के बी टू निकालिए और सी वन बटा के सी टू निकालिए, अनुपात निकालिए। देखिए ए वन का मान दिया है दो, ए टू का मान दिया है चार बराबर बी वन का मान है तीन और बी टू का मान है छः बराबर सी वन का मान है पाँच और सी टू का मान है दस, ठीक है। अब इसी को बस हल करके देखिए दोनों पक्ष बराबर आ रहा है कि नहीं। सिंपल कीजिए इसका, दो एक दो, दो दूना के चार, तीन के तीन, तीन दूना के छः, पाँच के पाँच, पाँच दूना के दस, एक बटा के दो, एक बटा के दो, एक बटा के दो। देखिए ये तीनों मान आपका क्या हो रहा है, ए वन बटा के ए टू, बी वन बटा के बी टू और सी वन बटा के सी टू, ये मान आपस में क्या है, बराबर है। जब ये बराबर आपस में होते हैं तो इसके अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं, ठीक है। जब ये बराबर होते हैं तो अपरिमित रूप से अनेक हल होता है। तो अपरिमित शब्द देखिए इसमें कहाँ पे है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं, ठीक है। तो इस रेशियो को जरूर याद रखिएगा। अगला देखिए कि यदि द्विघात समीकरण x square plus p x minus दो बराबर जीरो का एक मूल दे दिया है माइनस एक, तो पी का मान पूछ रहा है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक मूल देने का मतलब होता है कि यक्स का मान दिया है, किसका मान दिया है, यक्स का मान दिया है। आपको कुछ करना नहीं है कि समीकरण जो यहाँ पे दिया है कि x square plus p x minus दो बराबर जो जीरो दिया है, यक्स की जगह माइनस एक रख लीजिएगा तो माइनस एक का स्क्वायर कर लीजिए, प्लस पी गुणे माइनस एक माइनस दो बराबर जीरो, माइनस एक का स्क्वायर करेंगे एक हो जाएगा, यहाँ पे पी का एक में करेंगे पी और प्लस का माइनस में करेंगे माइनस हो जाएगा, माइनस दो बराबर जीरो। देखिए दो में से एक घटाएंगे तो माइनस एक बचेगा, माइनस पी बराबर जीरो। अब क्या करेंगे कि पी को इधर कर लेंगे तो माइनस एक बराबर पी इधर आ जाएगा, तो माइनस है तो प्लस हो जाएगा, तो पी का मान कितना आया, माइनस एक ही आया। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि पी का मान भी आपका माइनस एक रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे पंद्रह का आपका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए सोलह नंबर का कि यक्स अक्ष की बिंदु आठ कमा सत्रह से दूरी पूछ रहा है। देखिए यहाँ पे जो निर्देशांक देता है ये यक्स का मान होता है, ये वाई का मान होता है। जब यक्स अक्ष से दूरी पूछता है तो हमेशा वाई का मान बताते हैं, वाई का मान कितना है, सत्रह दिया है, तो इसमें सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, सत्रह इसका ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए सत्रह नंबर का सवाल है, यदि टू साइन स्क्वायर पैंतालीस अंश माइनस एक बराबर साइन थीटा, तो थीटा का मान पूछ रहा है। देखिए इस प्रकार के सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे एक टू साइन स्क्वायर पैंतालीस अंश माइनस एक बराबर साइन थीटा है, तो देखिए दो गुणे साइन पैंतालीस अंश का मान होता है एक बटा कर दो स्क्वायर, तो स्क्वायर कर लीजिए, माइनस एक बराबर साइन थीटा।
देखिए दो गुणे एक बटा कड़ी दो का स्क्वायर करेंगे, देखिए एक का स्क्वायर एक, कड़ी दो का स्क्वायर करेंगे तो कड़ी हट जाएगा, बटा के दो हो जाएगा, माइनस एक हो जाएगा साइन थीटा। देखिए दो से दो कट जाएगा तो एक माइनस एक हो जाएगा, यहाँ पे साइन थीटा हो जाएगा, एक में से एक गया जीरो हो जाएगा, यहाँ पे साइन थीटा। अब देखिए किसका मान जीरो होता है साइन के रूप में, तो साइन का साइन जीरो अंश का मान कितना होता है, जीरो होता है, यहाँ साइन थीटा हो जाएगा, साइन से साइन हटेगा तो क्या हो जाएगा, जीरो अंश। थीटा का मान कितना आ जाएगा आपका, थीटा का मान आया आपका जीरो अंश। चलिए ऑप्शन को देख लेते हैं, तो ऑप्शन में देखिए आपका ए वाला ऑप्शन ही क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा ना, तो थीटा का मान कितना हो जाएगा, जीरो अंश हो जाएगा। अगला सवाल देखिए कि यदि x प्लस एक कामा तीन एक्स चार एक्स प्लस दो समांतर श्रेणी में है, तब x का मान आपको बताना है कि x का मान क्या होगा। तो देखिए आपको x का मान बताना और ये क्या है, समांतर श्रेणी है, ध्यान दीजिएगा। समांतर श्रेणी में सर्वांतर क्या होता है, बराबर होता है। तो देखिए सर्वांतर जब बराबर होता है, सर्वांतर कैसे निकालते हैं, नज़दीक के जो दो पद होते हैं आपको अगले पद में से पिछला पद घटाना होता है। तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीन एक्स में से घटाएंगे एक्स प्लस वन को, ये बराबर किसके होगा, अगले सर्वांतर के। तो अगला पद में से पिछला पद पद घटाइएगा तो यहाँ पे चार एक्स प्लस दो में से क्या करेंगे, माइनस तीन एक्स को घटाएंगे। सर्वांतर बराबर होता है, सर्वांतर का मतलब होता है अगले पद में से पिछला पद घटाते हैं, फिर अगले पद में से पिछला पद घटाते हैं तो सर्वांतर निकलता है। और सर्वांतर हमेशा समांतर श्रेणी का आपस में बराबर होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे तीन एक्स कोष्टक पर माइनस चिन्ह तो अंदर के सभी चिन्ह बदल जाते हैं, तो माइनस एक्स और माइनस एक हो जाएगा। यहाँ चार एक्स में से तीन एक्स घटाएंगे सिर्फ एक्स बचेगा बराबर दो। तीन एक्स में से एक एक्स घटाएंगे तो यहाँ पे दो एक्स माइनस एक बराबर कितना हो जाएगा, एक्स प्लस दो। अंक को एक साइड कर लीजिए और अक्षर को एक साइड कर लीजिए, तो इसको इधर पक्षांतर करेंगे तो दो एक्स माइनस एक्स हो जाएगा। यहाँ पे दो है, ये इधर आके प्लस वन हो जाएगा, तो यहाँ दो एक्स में से एक्स घटाएंगे तो एक्स हो जाएगा और दो एक तीन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, तो एक्स का मान कितना आया आपका तीन। तो इस प्रकार से जब भी सवाल आपको समांतर श्रेणी दे के पूछे तो वहाँ पे सर्वांतर निकालेगा और सर्वांतर बराबर होता है। एक चीज़ का बस ये ध्यान दीजिएगा, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर उन्नीस नंबर का सवाल देखिए कि दी गई आकृति में त्रिभुज ओ बी ए समरूप है त्रिभुज ओ सी डी। यदि ए बी का मान दिया है आपका आठ सेंटीमीटर, बी ओ का मान दिया है छः दशमलव चार सेंटीमीटर, यहाँ पे ओ सी का मान दिया है आपका तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, तो सी डी बराबर पाँच, ठीक है, यहाँ सी डी बराबर पाँच सेंटीमीटर, तब ओ ए का मान ज्ञात करना है। देखिए आप सभी को ये होमवर्क में छोड़ देते हैं, थोड़े अपने से भी सवाल लगाए, इस सवाल को लगा के कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिए कि ओ ए का मान कितना आ रहा है, ठीक है। अब देखिए आपके सामने सवाल है बीस नंबर का। देखिए कि निम्न आकृति में यदि टी पी और पी टी क्यू ओ केंद्र वाले वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएं इस प्रकार है कि कोण पी ओ क्यू यानी पी ओ क्यू को मान दिया एक सौ दस अंश, तब पी टी क्यू का पूछ रहे पी टी क्यू। देखिए इस कोण का मान जब भी पूछे तो यहाँ पे आपका ये कोण और इस कोण दोनों कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है। तो आप क्या कीजिएगा कि एक सौ अस्सी अंश में से बस इसको घटा लीजिएगा, एक सौ दस को घटाइएगा तो जीरो हो जाएगा, आठ में से गया सात। यानी कि जब भी इस प्रकार से सवाल पूछे तो आप एक सौ अस्सी में से एक कोण घटा के अगले कोण को बता सकते हैं। तो कितना आया इसका जवाब? सत्तर अंश। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इन सवालों को आपको लगाना था। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है खंड ब के सभी इंपॉर्टेंट सवाल ही है, जितने भी सवाल करा रहे हैं अभी इस सवालों को डिटेल में हल देख लीजिए। पहला सवाल है कि सभी खंड कीजिए, सिद्ध कीजिए कड़ी तीन एक अपरिमेय संख्या है, ये दो नंबर का रहता है। देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को आपको बहुत डिटेल में कराएं, अभी आप इस सवाल को नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट से जाके इस सवाल को आप जरूर देख लीजिए ना। इस सवाल को छोड़ देते हैं, आप इस सवाल को आप क्या कीजिएगा, पढ़ा चुके हैं इस सवाल को आप देख लीजिए। अगला सवाल देखिए कि बिंदु यक्स कामा वाई बिंदु दो कामा पाँच तथा माइनस दो कामा तीन से समदूरस्थ है, यक्स और वाई में संबंध आपको ज्ञात करना है। तो इस सवाल को भी कर लीजिएगा, आपको ये सवाल कई बार कराए हैं, आप जाकर प्ले लिस्ट से इन सवालों को देख लीजिए। जिन सवालों को अभी तक नहीं कराए हैं वो सवाल आपको करा देते हैं। जैसे यहाँ पे ग के देखिए कि एक वृत्त का चाप वृत्त के केंद्र पर साठ अंश का कोण आंतरित करता है, यदि वृत्त की त्रिज्या दस सेंटीमीटर हो तो चाप द्वारा बने त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। देखिए इस सवाल को आपको हल कराते हैं, ठीक है। देखिए इस सवाल को आप जब हल करेंगे तो कैसे हल करेंगे, तो यहाँ पे देखिए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल पूछ रहा है, तो यहाँ पे लिखिएगा त्रिज्यखंड, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल बराबर फार्मूला होता है थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर होता है। अब यहाँ पे मान रख लेते हैं, देखिए थीटा का मान कितना दिया है साठ अंश, यहाँ पे लिखिएगा साठ अंश अपान तीन सौ साठ गुणे पाई का मान कितना है आपका बाईस बटा के सात रख लीजिए, और गुणे आर के जगह पर कितना है तो आर का मान देखिए यहाँ पे दस दिया है ना, तो यहाँ पे दस स्क्वायर तो स्क्वायर कर लीजिए। देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, छः एक एम छः, छः छः के छत्तीस हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा एक बटा के छः, ठीक है, एक बटा के छः होगा, यहाँ पे बाईस बटा के सात हो जाएगा, गुणे दस के स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा सौ हो जाएगा। देखिए दो तीन छः, दो से ग्यारह कटेगा, मतलब ग्यारह बार में कटेगा, ग्यारह का करेंगे सौ में गुणा तो ग्यारह सौ हो जाएगा, अब पाँच सात त्रिके इक्कीस। अब देखिए किसमें दिया है आपका, ये दिया है आपका सेंटीमीटर में, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा तो ग्यारह सौ बटा के इक्कीस सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था कि त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ये होता है, तो ये फार्मूला याद रखिए, इस पे सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में ज़रूर देखने के लिए मिलेगा, थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि सिद्ध कीजिए कि एक minus tan square A upon cot square A minus एक बराबर टेन स्क्वायर ए सिद्ध करना है। तो अब इस सवाल को आप कैसे सिद्ध करेंगे, ठीक है, सिंपल सा सवाल होता है ये भी। देखिए आप, ठीक है, यहाँ पे देखिए आपको हल करके समझाते हैं। यहाँ पे लिखा है कि one minus tan square A upon cot square A minus one बराबर टेन स्क्वायर ए सिद्ध करना है, ठीक है। देखिए कैसे सिद्ध करेंगे, पहले लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड, यानी इस साइड को लेकर चल रहा है, तो one minus tan square A upon cot square A minus one. अब देखिए जिस फार्मूला के यहाँ पे प्रयोग कीजिएगा उसको पहले यहाँ पे लिखते चलिएगा। देखिए वन माइनस टेन ए की जगह क्या लिख सकते हैं, टेन ए की जगह पे लिख सकते हैं कि sine square A upon cos square A लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, कास स्क्वायर ए लिख सकते हैं। इसी प्रकार से हर में देखिए काट ए की जगह क्या लिख सकते हैं, ये फार्मूला होता है cos square A upon sine square A लिख सकते हैं, और माइनस एक है तो माइनस एक कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए अगला स्टेप में क्या करना है कि कास ए के पूरा करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा cos square A minus sine square A upon cos square A upon पूरे के बटा में क्या हो जाएगा, इसी तरह cos square A minus sine square A का करेंगे तो यहाँ पे sine square A upon sine square A हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए जब बटा के बटा में आता है तो क्या करते हैं इस चीज़ को, लिखिएगा cos square A minus sine square A, square में है बटा में कास स्क्वायर ए है ना, तो यहाँ गुणा का चिन्ह देगा तो ये भिन्न पलट जाता है तो साइन स्क्वायर ऊपर चला जाएगा, अपान ये क्या हो जाएगा cos square A minus sine square A हो जाएगा। यहाँ पे देखिए cos square A minus sine square A अंश में है, यहाँ हर पे देखिए cos square A minus sine square A, तो ये इससे पूरा कट जाएगा, तो आपका बचेगा कितना, तो आपका जो बचेगा ये बचेगा sine square A upon cos square A बचेगा। देखिए साइन ए बटा के कास ए को क्या लिख सकते हैं आप हैं, इस तरह लिखेंगे sine A upon cos A लिखेंगे, यहाँ पे कास ए, यहाँ पे होल स्क्वायर बना लेंगे। साइन ए बटा कास को क्या लिख सकते हैं, टेन स्क्वायर ए। और यही देखिए आपको सिद्ध करना था सवाल में, देख लीजिए क्या सिद्ध करना था, इतना बराबर इतना, जो कि आपको टेन स्क्वायर ए आ चुका है। यहाँ लास्ट में आप आंसर लिख दीजिएगा लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। देखिए ये जो चीज़ लिखिएगा जैसे ब्लैक पेन से लिखिएगा, ठीक है, देखने में जिससे ये अच्छा लगे, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला सवाल आपका है कि सिद्ध कीजिए कि sine A plus cosec A का whole square plus cos A plus sec A का होल स्क्वायर बराबर सात plus tan square A plus cot square A. देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, ये भी बहुत सिंपल सा सवाल होता है, बस आपके समझने का फेर है। यहाँ आप लिखिएगा साइन ए लिखा है प्लस कोसेक ए लिखा है, कोसेक ए का होल स्क्वायर बराबर कास ए बराबर है कि प्लस है, प्लस है ना, प्लस कर लीजिएगा, cos A plus sec A, A का होल स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पे सिद्ध करके इतना लाना है। अब देखिए यहाँ पे इसको हल कैसे करेंगे, तो यहाँ पे एक फार्मूला होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, इसको लिखेंगे A square plus B square plus two A B लिखिएगा, टू ए बी। अब देखिए इसी पे इसको विस्तार कर लीजिएगा। चलिए इसको विस्तार करते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा मतलब ए स्क्वायर मतलब साइन स्क्वायर ए होगा प्लस कास इस कोसेक स्क्वायर ए हो जाएगा, ठीक है। यानी इसी फार्मूला में सिर्फ इसको ही विस्तार कर लें, plus two sine A into क्या हो जाएगा, कोसेक ए हो जाएगा, प्लस अब इसका भी विस्तार करेंगे इसी फार्मूले पे, ठीक है, इसी फार्मूला पे इसको भी विस्तार करना है। ये हो जाएगा cos square A plus sec square A plus two cos A into sec A, sec A, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है कि यहाँ से साइन स्क्वायर ए को हटाना है, तो साइन स्क्वायर ए की जगह आप क्या लिख सकते हैं, one minus cos square A लिख सकते हैं, ये फार्मूला होता है। इसी तरह कोसेक स्क्वायर ए की जगह आप क्या लिख सकते हैं, one plus tan square A लिख सकते हैं, प्लस ये देखिए टू साइन, देखिए दो गुणे दो गुणे साइन ए गुणे इसको कोसेक ए को क्या लिख सकते हैं, वन अपान साइन ए लिख सकते हैं, प्लस ये कास स्क्वायर है तो कास स्क्वायर ए रहने दीजिए, प्लस सेक स्क्वायर ए की जगह लिख सकते हैं वन प्लस का, यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए कोसेक स्क्वायर ए बराबर होता है वन प्लस काट होता है ना, यहाँ पे थोड़ा सा फार्मूला में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, यहाँ पे काट होता है वन प्लस काट स्क्वायर ए, यानी इसके जगह पे ये लिखेंगे, और यहाँ पे देखिए कास स्क्वायर और सेक स्क्वायर ए की जगह पे one plus tan square A लिखेंगे, क्या लिखेंगे, tan square A plus two गुणे कास ए गुणे सेक ए की जगह पे क्या लिख सकते हैं, तो सेक ए की जगह पे लिखेंगे वन अपान कास ए लिखेंगे। अब इसको हल कीजिए, देखिए अंक को गिनिए पहले, देखिए वन है तो देखिए वन और वन कितना, एक एक दो हो जाएगा, कास स्क्वायर यहाँ पे प्लस में यहाँ पे माइनस दे इससे कट जाएगा, ठीक है, और प्लस कितना बचेगा, देखिए एक एक जोड़ चुके हैं, काट स्क्वायर है तो काट स्क्वायर लिखेंगे ए प्लस, देखिए साइन से साइन कट जाएगा तो यहाँ पे बचेगा दो, प्लस यहाँ पे वन है तो वन रखिए, टेन स्क्वायर है तो टेन स्क्वायर लिखिए यहाँ पे स्क्वायर में, प्लस कास से कास यहाँ पे काट दीजिएगा तो आपको क्या बचेगा, यहाँ पे दो बचेगा। अब सभी अंकों को जोड़ लीजिए, दो दो चार, ठीक है, चार दो छः एक सात, सात प्लस टेन स्क्वायर को पहले लिखिए तो tan square A plus cot square A हो जाएगा। और देखिए यही सवाल में आपको सिद्ध करना था, एक बार ध्यान से देख लीजिएगा सवाल में कि सात plus tan square A plus cot square A, जो कि यहाँ पे आप सिद्ध करके यहाँ पे इतना ला चुके हैं, ठीक है। तो लास्ट में आप ब्लैक पेन से लिख दीजिएगा लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए दूसरा नंबर का सवाल दे, सॉरी दोस्तों यहाँ पे च वाला सवाल देखिए कि दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ है तो पूर्णांक ज्ञात कीजिए। देखिए आपको जो दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक देता है ना, तो इस प्रकार के सवाल को पहले मानिएगा, माना पहली संख्या मान लीजिएगा, पहली संख्या यक्स। और दूसरी संख्या देखिए क्या मानेंगे आप, दूसरी संख्या जो होगा यक्स प्लस वन मांगे मानिएगा, इसलिए कि क्रमागत का है तो जैसे आपका एक के बाद क्या आएगा दो, दो के बाद तीन, यानी कि एक में यदि एक जोड़ेंगे दो, दो में एक जोड़ेंगे तीन, इसीलिए पहली संख्या को यक्स मानते हैं, दूसरी संख्या को यक्स प्लस वन मानते हैं। अब यहाँ पे लिखिएगा प्रश्नानुसार, यहाँ पे लिखिएगा प्रश्नानुसार अनुसार। जब यहाँ प्रश्नानुसार लिखेंगे, देखिए प्रश्न में क्या कह रहा है कि दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक जिनके वर्गों का योग कितना है तीन सौ पैंसठ। देखिए यहाँ पे वर्गों का योग दिया, मतलब यक्स का स्क्वायर करेंगे प्लस यक्स प्लस वन का स्क्वायर करेंगे, यानी कि इसके वर्गों का योग करेंगे तो कितना हो जाएगा तीन सौ पैंसठ के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे तीन सौ पैंसठ आप लिख लीजिए, कितना हो जाएगा तीन सौ पैंसठ। अब इसी को हल कीजिए, देखिए कैसे होगा। यहाँ पे यक्स स्क्वायर है तो यक्स स्क्वायर लिखिए प्लस ए प्लस बी का फार्मूला पे विस्तार कर लीजिएगा। देखिए ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B, two A B मतलब टू एक्स हो जाएगा, बराबर कितना हो जाएगा तीन सौ पैंसठ। यहाँ से देखिए आप क्या कीजिएगा, यक्स यक्स जोड़ेंगे तो टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, एक का स्क्वायर एक होगा प्लस टू एक्स हो जाएगा, इसको पक्षांतर करेंगे तो माइनस तीन सौ पैंसठ हो जाएगा बराबर जीरो। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका टू एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स, दो से पैंसठ में से एक घटाएंगे तो माइनस तीन सौ कितना बच जाएगा आपका चौंसठ बचेगा बराबर जीरो। देखिए सब में दो कॉमन, दो कॉमन पहले लीजिए तो यहाँ पे यक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस यहाँ पे क्या होगा यक्स और माइनस देखिए दो एक दो, दो आठ सोलह, दो दूना के चार हो जाएगा बराबर जीरो हो जाएगा। यहाँ पे दो का पक्षांतर करेंगे तो x square plus x minus एक सौ बयासी बराबर जीरो बटा के दो हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका x square plus x minus एक सौ बयासी, दो का भाग जीरो में देंगे जीरो हो जाएगा। अब इसका गुणनखंड कर लीजिएगा, गुणनखंड करने का तरीका यही है कि इसका यहाँ पे गुणा कीजिएगा तो हो जाएगा एक सौ बयासी। यहाँ पे दो ऐसी संख्या सोचिएगा, ठीक है, ठीक है, जिसका गुणा करें तो एक सौ बयासी आए और जोड़ने घटाने पे यहाँ पे एक आना चाहिए। देखिए वो संख्या चौदह और तेरह है, चौदह के तेरह में गुणा करेंगे एक सौ बयासी होगा, चौदह में से तेरह घटाएंगे तो एक हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको हो जाएगा यक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पे लिख सकते हैं चौदह माइनस तेरह यक्स माइनस एक सौ बयासी बराबर जीरो। देखिए चौदह में से तेरह घटाएंगे तो यहाँ पे एक होगा तो मान में कोई अंतर आएगा नहीं। अब यहाँ पे देखिए क्या करना है कि यक्स स्क्वायर प्लस चौदह की यक्स में करेंगे चौदह यक्स लिखेगा माइनस तेरह यक्स और माइनस एक सौ बयासी बराबर जीरो। यहाँ पे देखिए आपका इन दोनों में देखेंगे तो यहाँ पे यक्स है तो यहाँ पे यक्स रखेंगे, इन दोनों में यक्स कॉमन है तो यक्स लेंगे तो यक्स प्लस कितना हो जाएगा आपका चौदह, यहाँ से कितना तेरह कॉमन है तो यहाँ यक्स प्लस कितना बचेगा चौदह बचेगा। ठीक है, जीरो हो जाएगा। दोनों पक्षों में देखिए यक्स प्लस चौदह कॉमन है, यानी कि इधर और इधर देखेंगे तो यक्स प्लस चौदह और कोष्टक यक्स माइनस तेरह बराबर जीरो। देखिए आप क्या करेंगे, यक्स प्लस चौदह को दिखाएंगे जीरो के बराबर, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, माइनस चौदह हो जाएगा। एक तो ये होगा, एक क्या है कि यक्स माइनस तेरह बराबर जीरो, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा, तो एक मान ये होगा। अब देखिए सवाल में आपसे क्या कहा है, सवाल में आपको कहा है धनात्मक पूर्णांक ना, यानी कि माइनस वाला आपको क्या करना पड़ेगा, छोड़ देना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए जो सवाल आया है, सवाल में ये माइनस है तो इसको छोड़ देंगे, प्लस वाला लेके चलेंगे। तो यहाँ पे आंसर में क्या लिखेंगे, आंसर में लिखिएगा पहली संख्या, पहली संख्या बराबर यक्स बराबर कितना, तेरह लेना है, और दूसरी संख्या कितना है आपका जो माने हैं, दूसरी संख्या माने यक्स प्लस एक, तो यक्स का मान तेरह है और प्लस एक कर लीजिए, कुल मिला के हो जाएगा आपका चौदह। ठीक है, तो देखिए एक सब पहली संख्या तेरह हो जाएगा, दूसरी संख्या यक्स प्लस वन माने हैं तो तेरह प्लस वन बराबर चौदह। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था। ठीक है, अब देखिए आपके सामने ये सवाल है, देखिए यहाँ पे दूसरा नंबर का कि किन्हीं पांच खंड को हल करना है। अब जितने भी सवाल बता दे रहे हैं इन सवालों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, देखिए क है आपका कि यदि बड़े वर्ग से छोटे वर्ग का चार गुना क्षेत्रफल घटाया जाता है तब परिणाम 144 मीटर स्क्वायर है। दोनों वर्गों के क्षेत्रफलों का योग दो चार सौ चौंसठ मीटर स्क्वायर है, तो वर्गों की भुजाएं ज्ञात कीजिए। इस सवाल को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, ऐसे सवाल चार नंबर के मिल होते हैं। ठीक है, देखिए अगला नंबर का सवाल है कि एक दो अंकीय संख्या जिसके अंकों का योग आठ है, संख्या अपने अंकों के गुणनफल के दो गुने से से दो गुने से अधिक है, संख्या ज्ञात कीजिए। टोटल चार नंबर का। जितने भी आप सवाल बता रहे हैं फ्रेंड, इन सवालों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। ठीक है, देखिए अगला है कि किसी समांतर श्रेणी के प्रथम सत्रह पदों का योगफल ज्ञात कीजिए जिसका चौथा और नौवां पद क्रमशः दिया है माइनस पंद्रह और माइनस तीस। तो इस सवाल को भी आप जरूर तैयार कर लीजिए। अगला सवाल देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल क्या है कि यदि पी दिया है nine A minus two comma minus B, A दिया है तीन A plus one comma minus तीन और बी दिया है आठ कामा पाँच, तो जोड़ने वाला रेखाखंड ए बी को तीन अनुपाते वन के अनुपात विभाजित करता है, तो ए और बी का मान ज्ञात कीजिए। मतलब अंतर विभाजन वाला जो फार्मूला आप सभी को सिखाए हैं उस फार्मूला पर इस सवाल को लगाइएगा। अगला दिया है सवाल कि दी गई आकृति में डी ई समांतर बी सी, यदि ए डी बराबर यक्स, डी बी बराबर यक्स माइनस दो, ए ई बराबर यक्स प्लस टू तथा ई सी बराबर यक्स माइनस वन, तब यक्स का मान आपको ज्ञात करना है। टोटल चार नंबर का ये आपके सामने त्रिभुज है, इसी में आपको इस सवाल का मान ज्ञात करना था। अगला सवाल जरूर तैयार कर लीजिएगा इस फार्मूले पे। चार नंबर का रहता है कि बहुलक ज्ञात करना है। यहाँ पे दिया है वर्ग अंतराल जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास। यहाँ पे बारंबारता पाँच है, बारह है, बीस है, दस है, तीन है। तो इन सवालों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। बहुलक वाला आपके चैप्टर के लिए बहुलक हुआ, माध्यिका हो गया और मध माध्य हो गया, इन तीनों फार्मूला पर जरूर सवाल आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अगला देखिए, पाँच वर्ष पहले नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी थी, दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दोगुनी हो जाएगी। नूरी और सोनू की वर्तमान आयु कितना होगा, ये छः नंबर का। फिर इसके अलावा अथवा में दिया है कि रैखिक समीकरण युग्म तीन एक्स माइनस पाँच वाई माइनस चार बराबर जीरो और नौ एक्स माइनस टू वाई बराबर सात को विलोपन विधि से आपको हल करना, ये छः नंबर का सवाल है, अथवा में रहता है। अगला सवाल देखिए कि भूमि पर स्थित एक चिन्हित बिंदु से एक मीनार की चोटी का उन्नयन कोण पैंतालीस अंश, मीनार के पाद की ओर भूमि पर 40 मीटर चलने पर मीनार की चोटी का उन्नयन कोण 60 अंश हो जाता है। चिन्हित बिंदु की मीनार के पाद से दूरी ज्ञात करना है, टोटल छः नंबर। या अथवा में देखिए, आंधी के कारण किसी वृक्ष का ऊपरी भाग टूटकर क्षैतिज तल पर 45 अंश का कोण बनाता है। यदि वृक्ष का शिखर क्षैतिज तल पर जड़ से 10 मीटर की दूरी पर स्थित हो तो वृक्ष की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। इस सवाल को भी तैयार कर लीजिएगा आप। अगला सवाल देखिए कि एक बेलनाकार बर्तन का आंतरिक व्यास सात सेंटीमीटर है तथा इसका ऊपरी सिर अर्धगोलाकार है। यदि बर्तन की ऊंचाई 16 सेंटीमीटर है तो बर्तन की वास्तविक क्षमता ज्ञात कीजिए, टोटल छः नंबर का। इसके अलावा आप इस सवाल को भी तैयार कर लीजिएगा कि आठ सेंटीमीटर भुजा वाले तीन घनों के सिरों को जोड़कर एक घनाभ बनाया जाता है। परिणामी घनाभ का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, टोटल छः नंबर का। तो जितने भी सवाल आप सभी को बताएं, इन सवालों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। आपको 27 फरवरी के पेपर में मैक्सिमम सवाल जो बता रहे हैं, इन्हीं सवालों में से आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।